Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाएंगे, that is certificate physical and human geography GC Leong। ठीक है, geography बाय gc leong को हम लोगों ने यहाँ पर स्टार्ट किया है और इस सीरीज में हम लोग आगे बढ़ते हैं। चैप्टर फर्स्ट हमारा जो है वो कंप्लीट हो चुका है, जो earth एंड द यूनिवर्स के को लेकर था। उसमें हमने काफ़ी सारी बातें समझी, earth के बारे में समझा, हमारा जो सोलर सिस्टम है उसके बारे में हमने थोड़ा सा समझा और earth के मूवमेंट्स को लेकर हमने काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो बहुत डिटेल में समझी और लोकेशंस को लेकर भी हम लोगों ने बात की है कल के लेक्चर में, जैसे कि लैटिट्यूड, लॉन्जिट्यूड। लैटिट्यूड का क्या काम होता है, डिस्टेंस नापने के काम आता है। लॉन्जिट्यूड से हम लोग किसी भी जगह का लोकल टाइम वगैरह जो है वो डिटरमाइन कर सकते हैं। इंटरनेशनल डेट लाइन का कंसेप्ट क्या है वो हमने समझा कि किस तरीके से अगर हम ईस्ट टू वेस्ट और वेस्ट टू ईस्ट जाते हैं, डेट लाइन को क्रॉस करते हैं, तो कैसे हमारा जो दिन है, जो एक डे है, वो गेन होता है या वो लॉस होता है, उसको भी हम सब चीज़ें अभी तक पहले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। तो आज हम जो है अपना सेकंड चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, that is the earth's crust. काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर ये भी रहने वाला है। इसमें हम लोग earth के crust की, यानी कि earth की जो लेयर्स हैं उनके बारे में जानेंगे। ये जानेंगे कि कितने टाइप्स के रॉक्स हैं, क्या क्या उनकी क्लासिफिकेशन, जैसे igneous rocks, sedimentary rocks, metamorphic rocks. उसके बाद हम लोग ये जानेंगे कि कितने टाइप के माउंटेन्स होते हैं, कितने टाइप के प्लेट्यूज हैं, कितने टाइप के प्लेन्स हैं, वो सारे की सारी चीज़ें जो है हम इस चैप्टर में डील करेंगे। ठीक है, तो आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, ये थोड़ा सा उन लोगों की जिम्मेदारी है, या मैं कहूँगा कि एक प्लीज़ आप लोग इनिशिएटिव लीजिए कि चीज़ों को, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये चीज़ें पहुँचेंगी तो इसका फ़ायदा जो है वो सभी लोगों को मिलेगा। ठीक है, और बाकी जो लोग चैनल पे नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है, काम का लग रहा है, तो आप लोग भी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो आपसे मिस ना हो। ठीक है, और बाकी आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक बार फिर से बता दूं कि जो इस सीरीज़ का, जो इस पूरी की पूरी बुक का कोर्स चल रहा है, that is the full course, वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। ठीक है, वहाँ पर आप लोगों को वीडियोस के साथ साथ नोट्स, क्विजेस वगैरह जो है वो भी बहुत जल्द मिलने लगेंगे। ठीक है, तो आप लोग उस कोर्स में एनरोल कर लीजिए। जितना जल्दी आप लोग एनरोल करेंगे उतने कम रेट पे, उतने कम प्राइस पे आप लोगों को वो कोर्स अवेलेबल रहेगा। ठीक है, क्योंकि जैसे जैसे इसमें कंटेंट ऐड होते जाएगा तो जो इसका प्राइस वगैरह है वो बढ़ेगा। तो जितनी जल्दी हो सके आप लोग एनरोल कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए, चैप्टर टू है the earth's crust पे को लेकर, और शुरुआत हमने करनी है the structure of the earth से। ठीक है, देखिए क्या लिखा गया है कि in order to understand the geography of the external landforms of the earth. External landforms मतलब वही जो कि आपके माउंटेन्स, प्लेट्यूज, प्लेन्स वगैरह है, इनके बारे में अगर हमें इनकी Geography जो है, इनके भूगोल को अगर समझना है तो हमें पहले ये समझना पड़ेगा कि earth की जो crust है, यानी कि जो सबसे टॉप लेयर होती है earth की, उसके अंदर क्या लाई करता है, ठीक है, what lies within the earth's crust. It is not possible to know exactly how the earth was formed about 4500 million years ago, ठीक है। ये बात कही गई है कि एग्जैक्टली तो मतलब हम लोग अगर कहें कि बिल्कुल एक्यूरेटली हम लोग नहीं पता कर सकते कि साढ़े चार हजार मिलियन वर्ष पूर्व जब हमारी earth बनी थी, ठीक है, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें थी, क्या-क्या चीज़ नहीं थी, हम उसको एग्जैक्टली तो पता नहीं कर सकते हैं। लेकिन कुछ हमारे पास इस तरीके के इनडायरेक्टेड एविडेंसेस हैं, जैसे कि वॉल्केनिक इरप्शंस वगैरह है, जो उसके अंदर से जो lava वगैरह निकलता है वो है, जो earthquake वेव्स है, ठीक है, जैसे टाइप्स ऑफ earthquake वेव्स होती हैं, पी वेव्स, एस वेव्स, और जो डीप माइन ऑपरेशंस है वो है, जो क्रस्टल बोरिंग्स होती है, जो crust को हम लोग बोर करते हैं, उससे हम कुछ फैक्ट्स जो है वो निकाल सकते हैं जो हमें ये बताएंगे कि earth के crust के अंदर क्या-क्या चीजें हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये चीज जो है वो फिगर में दिखाई भी गई है कि earth का crust, lithosphere, यहाँ पर ओशियंस बताए जा रहे हैं, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर, ठीक है। इसके बारे में पहले पढ़ते हैं थोड़ा सा कि the earth is made up of several concentric layers. Concentric का मतलब होता है जैसे सर्किल, मतलब सर्किल, एक सर्किल, दो सर्किल, तीन सर्किल, ठीक है। कंसेंट्रिक का मतलब होता है जिनका सेंटर सेम है, ठीक है। कंसेंट्रिक इज अ वर्ड जिसका मतलब है सेम सेंटर, ठीक है। The outer layer of the earth's crust, the lithosphere, जो सबसे बाहर की लेयर है, जो आउटर लेयर है earth crust की, उसको बुलाता है lithosphere, which comprises of two distinct parts. ये दो डिस्टिंक्ट पार्ट्स या दो अलग-अलग पार्ट से बनी हुई है, जिसका अपर पार्ट है that consist of granitic rocks. वहां पर जो रॉक्स हैं वो कैसे हैं, ग्रेनाइट के फॉर्म में, ग्रेनाइटिक रॉक्स, और वो क्या बनाते हैं, कॉन्टिनेंट्स, ठीक है। इसका जो मेन मिनरल कंस्टिट्यूएंट्स है वो है सिलिका एंड एल्यूमिना, ठीक है, सिलिका और एल्यूमिना है, तो इसको sial भी बोला जाता है, ठीक है। It is collectively referred to as sial, that is S I for silica and A L for alumina. इसकी जो एवरेज डेंसिटी है वो 2.7 है, ठीक है। डेंसिटी आप देख सकते हैं कि 2.7 है, ध्यान रखिएगा इसको, अभी आगे हम इसका कंपैरिजन करेंगे। जो लोअर पार्ट है that is the continuous zone of denser, पहली बात तो है ध्यान रखिए डेंसर 2.7 से ज्यादा डेंसिटी होगी, और ये जो आपका अपर पार्ट है वो ग्रेनाइटिक रॉक्स है, जो लोअर पार्ट है वो बसाल्टिक रॉक्स है, ठीक है। और ये बसाल्टिक रॉक्स क्या बनाता है, ओशियन फ्लोर।
जो ग्रेनाइटिक रॉक्स है वो कॉन्टिनेंट बना रहा है, बसाल्टिक रॉक्स क्या बना रहा है, ओशियन फ्लोर्स। और ये क्या कंसिस्ट करता है, ये कंप्राइज करता है मेनली और सिलिका, आयरन एंड मैग्नीशियम, ठीक है। तो इसको जो है इस लेयर को बोला जाता है sima, that is S I M A, that is S for silica, I for iron and M A for magnesium, ठीक है। और इसकी जो डेंसिटी है वो लिखा गया था कि डेंसर है, तो इसकी डेंसिटी 2.7 तो आपकी जो ग्रेनाइटिक रॉक्स है उसकी है, ठीक है, जिससे आपका कॉन्टिनेंट्स बन रहा है, और 3 जो है वो आपकी इसकी है जो बसाल्टिक रॉक्स है, यानी कि जिससे आपके ओशियन फ्लोर्स बन रहे हैं, ठीक है। The sial and the sima together form the earth's crust, ये दोनों मिलकर earth की crust बनाते हैं, जिनकी थिकनेस वेरी करती है from only 3 to 4 miles beneath the oceans to as much as 30 miles under some parts of the continents, ठीक है। क्योंकि देखिए कॉन्टिनेंट्स में इसकी हाइट ज्यादा होने का बड़ा एक ऑब्वियस सा रीजन है, ठीक है, जिसको आप खुद भी बड़े आसानी से समझ सकते हैं कि जो आपका कॉन्टिनेंट्स है उसके ऊपर क्या है, बड़े-बड़े माउंटेन्स वगैरह है कहीं-कहीं पर, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या है कि इसकी हाइट जो है वो काफी ज्यादा है, ठीक है ना, इसकी हाइट काफी ज्यादा है या थिकनेस आप कह सकते हैं काफी ज्यादा है अंडर दी कॉन्टिनेंट्स, लेकिन अंडर दी ओशियंस इसकी जो थिकनेस है वो काफी कम है, 3 से 4 माइल्स तक, ठीक है ना। आगे देखिए sial जो है, that is जो ग्रेनाइटिक रॉक्स वाला पार्ट है sial, उसकी डेंसिटी कम है, हमने बताया लाइटर है, उसकी डेंसिटी सिर्फ 2.7 है, और जो sima है यानी कि जो बसाल्टिक रॉक्स वाला पार्ट है उसकी डेंसिटी कितनी है, 3, ठीक है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जिसकी डेंसिटी कम है वो हमें पता है वो क्या करता है, फ्लोट करता है, यानी कि वो तैरता है, ठीक है। तो यहां पर हम ये कह सकते हैं कि जो कॉन्टिनेंट्स है they can be said to be floating on a sea of denser sima, क्योंकि जो sima है वो क्या है, डेंसर है, जो sial है वो क्या है, लाइटर है, ठीक है। यही चीज जो है वो अगले आपको यहां पर फिगर में दिखाई गई है। यहां पर देखिए ये चीज दिखाई गई है कि जो sima की डेंसिटी है वो 3 है, जो sial की डेंसिटी है वो 2.7 है। तो किस तरीके से ये इसके ऊपर क्या कर रहा है, this is floating over it, ठीक। आपको एक वर्ड यहां पर दिख रहा होगा और आपकी अगर नजर जा रही है तो moho discontinuity, ठीक है, ये पूरा का पूरा वर्ड होता है मोहोरोविसिक डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। मैं अभी आप उसको पूरा का पूरा मैं आपको अभी सिर्फ यही नहीं बल्कि इसके साथ 2-3 डिसकंटिन्यूटी और होती है, लेमन डिसकंटिन्यूटी, गुटनबर्ग, रैपिटी, वो मैं अभी आपको एक फिगर की हेल्प से समझाता हूँ, ठीक है। फिलहाल इसको हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं, पहले क्या लिखा गया है। तो हम crust को समझ गए। crust के नीचे क्या है, दैट इज दी mantle, और mantle को mesosphere भी बोला जाता है। अगर आप लोगों ने एनवायरमेंट, सॉरी एटमोस्फेयर पढ़ा है, एनवायरमेंट नहीं एटमोस्फेयर अगर आप लोगों ने पढ़ा है तो वहां पर भी एक लेयर ऑफ एटमोस्फेयर होती है mesosphere, ठीक है। आप उसको इससे कंफ्यूज मत कीजिएगा, ये दूसरा है, ठीक है। ये आपकी mantle जो है उसको बोला जाता है mesosphere, और mantle भी आपको पता है कि दो पार्ट का होता है, that is upper mantle and lower mantle, ठीक है ना। इसको मैं भी आपको डायग्राम से दिखाऊंगा, ठीक है।
फिलहाल इसको यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको पढ़ लेते हैं। अबाउट 1800 माइल्स थिक, यानी कि इसकी जो चौड़ाई है, जो थिकनेस है वो 1800 माइल्स के आसपास है और इसमें बहुत ज्यादा डेंस रॉक होता है which is rich in olivine. जो इंटीरियर लेयर है वो core है, यानी कि जो सबसे अंदर की लेयर है वो core है, यानी कि उसको barysphere भी बोला जाता है। 2160 miles in radius and is made up mainly of iron, that is Fe. Iron का जो फॉर्मूला होता है that is Fe, and some nickel, that is N I C K L E L, ठीक है। निकल यानी कि यहां से इसका जो कंपोजिशन है, यानी कि इसका जो कॉमन नेम है वो nife भी बोला जाता है, एन आई एफ ई, क्योंकि N I stands for nickel and F E stands for iron, ठीक है। इसके बाद देखिए, the temperature here is estimated to be as high as 3500 degree Fahrenheit. किसकी बात हो रही है? core की, ठीक। And the core is subjected to extremely high pressure, और core के ऊपर जो है वो काफी ज्यादा प्रेशर है। तो under such conditions the core is expected to be in liquid state. तो ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि जो core होगा वो लिक्विड स्टेट में होगा, लेकिन फिर से वही बात है कि अब कोई वहां तक पहुंच तो सकता नहीं है। तो हमें कैसे पता लगा है कि जो इनर मोस्ट पार्ट core है इज प्रोबेबली अ क्रिस्टलाइन और सॉलिड मास, वो लिक्विड नहीं है। हमें कैसे पता लगा है? Earthquake वेव से, ठीक है। ये अगर आप लोगों ने जो fundamentals of physical geography NCERT book है क्लास 11 की, अगर वहां पर आप लोगों ने earthquake का चैप्टर पढ़ा है तो वहां पर हमने ये चीज को बहुत अच्छे से डिस्कस किया है कि earthquake वेव्स जो होती हैं वो किस तरीके से उनका किस रीजन में शेडो जोन होता है, और उसी शेडो जोन से हमें ये पता लगा है कि जो हमारा इनर मोस्ट पार्ट है, यानी कि जो core का इनर मोस्ट पार्ट है वो सॉलिड नहीं है, सॉरी वो लिक्विड नहीं है, आइदर वो क्रिस्टलाइन है या फिर वो सॉलिड है। और वो earthquake की वेव से ही पता लगा है क्योंकि वहां तक सेंटर ऑफ द earth तक कोई पहुंच नहीं सकता, ठीक है ना। तो इसी तरीके से यहां पर यह लिखा गया है कि ये कुछ ऐसे एविडेंसेस हैं, जैसे कि आपके वॉल्केनिक इरप्शन से जो आपका magma lava निकलता है वो है, आपकी जो earthquake वेव्स हैं, जो आपके डीप माइन ऑपरेशंस होते हैं, इन सब चीजों से हमें यह पता लगता है कि earth के इंटीरियर में क्या-क्या एग्जिस्ट करता है, ठीक है। इसके बाद दूसरा पार्ट जो है, the part of the earth crust are immersed by oceans and seas. कुछ पार्ट ऐसा है जो ओशियंस और सीज में डूबा हुआ है, इमर्स्ड है, उसको बोला जाता है हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रो बहुत सिंपल है याद रखने के लिए, हाइड्रो वर्ड से ही आप इसको याद रख सकते हैं, कंप्राइजिंग ऑफ वाटर, ठीक। और extending skywards for over 15 miles the earth is enveloped by a mass of gases which make up the atmosphere. यानी कि इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये जो लेयर ऑफ एयर है पूरी की पूरी इस तरीके से जो earth को क्या कर रही है, एनवेलप कर रही है, ठीक है, पूरा का पूरा इसको ढका हुआ है। तो this is only known as your atmosphere. और ध्यान रखिएगा कि एटमॉस्फेयर जो है एक one of the prime requirement है for the existence of life on earth. यानी कि अगर earth के ऊपर अगर ये चीज नहीं होती, अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता तो इससे काफी सारा नुकसान था।
और फिर यहाँ पर जो लाइफ की एग्जिस्टेंस है वो ज्यादा पॉसिबिलिटी नहीं थी। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि it is the only requirement, ठीक है, ओनली रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि और जो भी हमारे प्लैनेट्स हैं वहां पर भी कुछ प्लैनेट्स ऐसे हैं जिनके पास एटमॉस्फेयर है, लेकिन हर प्लैनेट पर लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। यहाँ पर काफी सारी चीजें हैं जिसकी वजह से लाइफ एग्जिस्ट करती है। एटमॉस्फेयर भी एक उनमें से कंडीशन है, वाटर की अवेलेबिलिटी है, यहाँ का मॉडरेट टेम्परेचर है, काफी सारी चीजें हैं, ठीक है। बट मैं ये कह रहा हूं कि atmosphere is one of the basic conditions, या आप कह सकते हैं one of the basic requirements जिसकी वजह से लाइफ earth के ऊपर एग्जिस्ट करती है, ठीक है। चलिए मैं अब आपको पहले ये डिसकंटिन्यूटी वाला और जो ये layers of earth है इसको एक फिगर की हेल्प से दिखाता हूं। देखिए, ये देखिए, इसको आप यहां पर समझ सकते हैं। ये सबसे ऊपर का जो पार्ट है that is your crust, ठीक है, that is sial. मैंने आपको बताया sial यानी कि सिलिका और एल्यूमिना से बना हुआ है। इसके बाद जो इसके नीचे का पार्ट है that is your upper mantle, ठीक है, और अपर mantle का जो बीच का थोड़ा सा ऊपर का पोर्शन होता है उसको बोला जाता है एस्थेनोस्फेयर, ठीक है। ये एक पतली सी लेयर होती है और इसमें आप कह सकते हैं कि जो lithosphere है और जो अपर mantle का अपर पार्ट है, ध्यान रखिएगा अपर mantle का अपर पार्ट यानी कि ये पूरा का पूरा जो दोनों पार्ट है ये मिला के क्या कहलाते हैं, lithosphere, ठीक है। और जो हमारा crust है और जो अपर mantle है उसके बीच की जो एक लेयर है या उसको बोल सकते हैं जो डिसकंटिन्यूटी है उसी को बोला जाता है मोहोरोविसिक डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। इसके बाद आपका अपर mantle और लोअर mantle जो दोनों के दोनों है ये sima है, that is your sial, sorry silicon, iron और मैग्नीशियम, ठीक है। ये पूरा का पूरा कहलाता है mesosphere, यही चीज वहां पर लिखी गई थी। और अपर mantle और लोअर mantle के बीच में जो आपकी डिसकंटिन्यूटी लाई करती है that is your Rapiti discontinuity. और मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूं, ये क्वेश्चन यूपीएससी में पूछा जा चुका है, ठीक है। बहुत ध्यान से इसको समझिएगा, क्वेश्चन बहुत आसान है। आपसे ये पूछा जा सकता है, कुछ डिसकंटिन्यूटी के नाम आपको दिए जा सकते हैं और आपको ये लेयर्स दी जा सकती है और पूछा जा सकता है कि कौन सा किसके बीच में लाई करता है, मैच द फॉलोइंग टाइप जो क्वेश्चन होता है वहां पर, ठीक है। तो बहुत इसको अच्छे से सिंसियर होकर आप लोग नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। रैपिडी डिसकंटिन्यूटी जो है वो कहां पर है, अपर mantle और लोअर mantle के बीच में। इसके बाद लोअर mantle और आउटर core के बीच में अगर हम बात करें तो वहां पर क्या है, वहां पर है गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी, ठीक है, गुटनबर्ग है। और इनर core और आउटर core जो है उसको मिला के बोला जाता है barysphere, ठीक है ना, barysphere है। और ये nife है, that is N I F E, यानी कि निकल और आयरन, ठीक। और आउटर core और इनर core के बीच में जो डिसकंटिन्यूटी है that is your Lehmann discontinuity, ठीक है, that is your Lehmann discontinuity. तो आप ये चारों डिसकंटिन्यूटी याद रखिएगा, मोहोरोविसिक, रैपिडी, गुटनबर्ग और लेहमन, ठीक। कौन सी कहां पर है ये भी मैंने आपको यहां पर फिगर की हेल्प से समझा दिया है। बिल्कुल इस फिगर को आप अच्छे से ध्यान रखिएगा माइंड में और चीजों को गलत मत कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन पहले आया हुआ है तो आने वाले समय में भी आ सकता है, ठीक है। चलिए वापस से बुक में चलेंगे और अब हम रॉक्स के बारे में वहां पर पढ़ते हैं। देखिए अब हम पढ़ते हैं Classification of Rocks के बारे में, यानी कि पत्थरों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है।
The earth's crust is made up of various types of rocks, ठीक है, earth का जो crust है वो अलग-अलग तरीके के रॉक्स से बना हुआ है, differing from one another in texture, structure, colour, permeability, mode of occurrence and degree of resistance to denudation, ठीक है। मतलब रॉक्स तो काफी सारे हैं और वो एक दूसरे से अलग भी हैं। किस तरीके से अलग है? उनका टेक्सचर अलग है, उनका जो स्ट्रक्चर है, जो बनावट है वो अलग है, उनका रंग अलग है, परमिएबिलिटी उनकी अलग है, जो उनका मोड ऑफ अकरेंस है वो अलग है, और वो कितना ज्यादा डिन्यूडेशन को रेजिस्ट कर सकते हैं, ठीक है। डिन्यूडेशन मतलब काइंड ऑफ डिग्रेडेशन, उसको कितना ज्यादा वो रेजिस्ट कर सकते हैं, उनका डिग्री ऑफ रेजिस्टेंस कितना हाई है, ठीक है। इसके आधार पर रॉक्स को क्या किया गया है, क्लासिफाई किया गया है, ठीक। A knowledge of these rocks is of paramount importance to geologists who study the composition and physical history of the earth, but for geographer too needs a basic knowledge of the most common rocks and their relationship with the landforms. यानी कि लैंडफॉर्म्स और रॉक्स के रिलेशन को समझने के लिए रॉक्स के बारे में पढ़ना जानना जो है वो सिर्फ जियोलॉजिस्ट जो है उनके लिए ही जरूरी नहीं है, बल्कि जो ज्योग्राफर्स हैं उनके लिए भी जरूरी है, ठीक है। Rocks also form the basis for soil, ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि जो रॉक है वही आगे जाके क्या होता है कि जो हमारा बेडरॉक होता है वही छोटे-छोटे पार्ट्स में टूटता है और उसी से क्या होता है, सॉइल फॉर्मेशन होती है, ठीक है। हम लोगों ने India physical environment chapter number 6 जहां पर सॉइल्स की बात की थी, वहां पर हमने समझा था कि होराइजन्स ऑफ सॉइल जो होती है, लेयर्स ऑफ सॉइल किस तरीके से बनती है, और हमने ये चीज वहां पर बहुत अच्छे से समझी थी, जानी थी कि जो सॉइल बननी शुरू होती है वो नीचे से ऊपर की तरफ को बनती है, ठीक है। कभी भी ये डाउट मत रखिएगा कि सॉइल ऊपर से नीचे की तरफ को बनती है, ठीक है। सॉइल जो हमेशा नीचे की तरफ से बनती है क्योंकि नीचे सबसे ज्यादा बेडरॉक होता है, उसके बाद वो धीमे धीमे टूटता है, फिर वहां से उसके जो पार्टिकल्स हैं वो छोटे होते जाते हैं और तब जाके उसमें सैंड बनती है, सॉइल, सॉइल बनती है, ठीक है ना। तो इसलिए रॉक्स जो है वो सॉइल का भी बेसिस है, क्योंकि बेड रॉक जिस तरीके का होगा उसी तरीके की सॉइल हमारी बनेगी। और सॉइल के अगर ये एक फॉर्म बेसिस है तो it also determine to some extent the type of natural vegetation and land use, क्योंकि सॉइल से ही फिर आपका जो नेचुरल वेजिटेशन का टाइप है और जो लैंड यूज है वो उसी पर निर्भर करेगा। So we must have a fair acquaintance with the rocks around us. तो इसलिए हमें जो हमारे आसपास के जिस भी प्रकार के पत्थर हैं उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। जनरली अगर हम लोग बात करते हैं तो रॉक्स में be classified into three major groups. Rocks को तीन तरीके से क्लासिफाई किया जाता है तीन मेजर ग्रुप्स में। पहला है igneous, दूसरा है sedimentary और तीसरा है metamorphic, ठीक है। डिपेंड किसके आधार पर है ये? According to their origin and appearance, कि वो किस तरीके से ओरिजिनेट होते हैं, ठीक है, किस तरीके से उनकी उत्पत्ति है और किस तरीके से वो दिखाई देते हैं, उनकी अपीयरेंस है, उसके आधार पर इनको तीन मेजर ग्रुप्स में बांटा गया है। That is your igneous rocks, sedimentary rocks and metamorphic rocks, ठीक है। चलिए एक एक करके इनके बारे में पढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले आ जाइए igneous रॉक्स। igneous रॉक्स क्या है?
इसको ध्यान रखिएगा, ये आपके वॉल्केनो से संबंधित है, ठीक है। जो हमारा वॉल्केनो का magma होता है, ठीक है, उसके कूलिंग एंड सॉलिडिफिकेशन से जो रॉक बनता है that is your, uh, igneous rock, ठीक है, यानी कि आप इसको वॉल्केनिक रॉक भी बोल सकते हैं। They are normally crystalline in structure, ये जनरली क्रिस्टलाइन होते हैं। They do not occur in strata, यानी कि लेयर्स में नहीं पाए जाते हैं, डू नॉट अकर, ठीक। Nor do they contain fossils, इनमें फॉसिल्स भी नहीं है। फॉसिल्स क्या होता है, आपके जो प्लांट्स एंड एनिमल्स है उनका डेड, डेड रिमेन्स, ठीक है। igneous rocks जो है they may be subdivided on the basis of mineral composition, ये मिनरल कंपोजिशन के आधार पर इनको हम और ज्यादा डिवाइड कर सकते हैं। जैसे कि when they contain a high proportion of silica, जब इनमें सिलिका जो है वो ज्यादा होता है, सिलिका मतलब सैंड, ठीक है, तो इनको बोला जाता है acid, they may be said to be acid, ठीक है। जो एसिड igneous रॉक्स हैं जैसे कि ग्रेनाइट, ध्यान रखिएगा granite is a igneous rock, ठीक है, are less dense and are lighter in colour, ठीक है। तो ये उस समय क्या होगा, जिस समय ये एसिडिक है यानी कि जिस समय इनका सिलिका ज्यादा है तो ये डेंस कम होंगे, यानी कि इनकी डेंसिटी कम होगी और इनका कलर जो है वो भी लाइट होगा, ठीक है। किससे, compare to the basic rocks. Basic rocks मतलब क्या है कि जिसमें आपका greater proportion of basic oxide, जैसे कि आयरन, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, ये चीजें ज्यादा होंगी। और जस्ट इसका उल्टा होगा कि इसकी डेंसिटी कम थी तो इसकी डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी, दे आर डेंसर, और कलर भी इनका जस्ट इसका अपोजिट होगा, that is darker in colour, ठीक है। अगर ओरिजिन की हम बात करें, ये तो हमने बात करी मिनरल के आधार पर कि जो मिनरल कंपोजिशन है उसके आधार पर। अगर हम लोग ओरिजिन के आधार पर यानी कि उत्पत्ति के आधार पर अगर बात करते हैं तो igneous रॉक्स के दो क्लासेस और हैं, ठीक है। देखिए पहला है प्लूटोनिक रॉक्स। प्लूटोनिक रॉक्स क्या होता है कि these are the igneous rocks formed at some depth in the earth crust, यानी कि जो earth की crust है उसके कुछ नीचे पाए जाते हैं, ठीक है। क्योंकि हमने बात करी है ये वॉल्केनिक है, पहली बात तो आपको ध्यान रखनी है। और वॉल्केनिक क्या है कि जो नीचे से आपका वॉल्केनो जो है वो बाहर निकल के आएगा, तो उसमें दो तरीके का होता है, एक होता है intrusive फॉर्म्स, एक होता है extrusive फॉर्म्स, ठीक है। जिसने वॉल्केनिज्म का चैप्टर पढ़ा है India physical geography, sorry fundamentals of physical geography NCERT class 11, मैं फिर से कहूंगा कि एनसीईआरटी को पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। एनसीईआरटी को आप लोग एक बार जरूर पढ़ के आइए, उस कोर्स को आप लोग जरूर फॉलो कीजिए। अगर आप उसको एक बार फॉलो करेंगे तो फिर आपको ये कोर्स जो है काफी ज्यादा आसान लगेगा, ठीक है ना। इसको आप एक बार जाके वहां पर अच्छे से पढ़ के पढ़ लीजिएगा, वो कोर्स अवेलेबल है हमारे पास, ठीक है। तो जो डेप्थ में बनते हैं यानी कि जो आपके सरफेस से नीचे बन रहे हैं, they are known as your intrusive forms, उनको बोला जाता है intrusive फॉर्म्स, ठीक है। जैसे यहां पर लिखा गया है कि they have cooled and solidified slowly so that large easily recognised crystals have been able to form. पहली बात तो यह कि क्रिस्टलाइन तो ये होते ही हैं, और यहां पर क्या हो रहा है कि ये कूल और स्लोली सॉलिडिफाइड जो है, ठीक है, यानी कि ठंडे हो रहे हैं और सॉलिडिफाइड जो हो रहे हैं वो धीमे धीमे हो रहे हैं, स्लोली हो रहे हैं। तो इनमें क्या होता है कि जो क्रिस्टल्स हैं वो बड़े क्रिस्टल्स हैं, लार्ज क्रिस्टल्स हैं और इजीली रिकॉग्नाइज्ड क्रिस्टल्स हैं, ठीक। दीज intrusive रॉक्स, देखिए लिखा गया है intrusive, मैं आपको बता रहा हूं कि जो अंदर बन रहे हैं, जो बीनीथ द सरफेस बन रहे हैं, दे आर intrusive, ठीक है।
एग्जाम्पल के तौर पे दिया गया है granite, diorite and gabbro. They are expose to the surface by the process of denudation and erosion. क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि ये सरफेस के अंदर है, तो जब तक सरफेस का डिन्यूडेशन या इरोजन नहीं होगा ये दिखाई नहीं देंगे, ये एक्सपोज्ड नहीं होंगे। ध्यान रखिएगा, intrusive लैंडफॉर्म्स जितने भी होते हैं वोल्केनो से बनने वाले, वो सारे के सारे सरफेस के नीचे होते हैं, बीनीथ द सरफेस, और जब तक सरफेस के ऊपर इरोजन या डिन्यूडेशन नहीं होगा वो एक्सपोज सरफेस को नहीं होंगे। ठीक है, इसके बाद अगला देख लेते हैं, that is your volcanic rocks. ये भी इसी का टाइप है, प्रकार है। These are molten rocks poured out of volcanoes as lavas. जो वोल्केनो से बाहर lava निकलता है वो, they solidify rapidly on the earth surface and crystals are small. ठीक, यहां पर क्या हो रहा है कि सॉलिडिफिकेशन जल्दी हो रहा है, रैपिड हो रहा है, और इसकी वजह से क्या है कि जो क्रिस्टल्स बन रहे हैं वो छोटे बन रहे हैं। और सॉलिडिफिकेशन कहां पर हो रहा है, क्योंकि ये सरफेस पर आ रहे हैं तो सरफेस पर हो रहा है। ठीक, अब ग्रेनाइट जो है हमारा, जैसे हमने बात करी कि ग्रेनाइट क्या है, granite is a plutonic rock. ठीक है, तो यहां पर क्या हो रहा है, this is the basalt is a common volcanic और extrusive रॉक। ये extrusive रॉक का जो मेन कॉमन है दैट इज योर बसाल्ट। ठीक है, and forms lava flows, lava sheets and lava plateaus. जैसे कि एग्जांपल के तौर पे दिया गया है those of Antrim in Northern Ireland. India के रिस्पेक्ट में बात करें तो जो इंडिया का डेक्कन प्लेट्यू है वो, जो प्रायद्वीपीय पठार है वो, the Columbia snake plateau in USA. Some kinds of basalt solidify in a very peculiar manner to form long polygonal columns. ठीक है, कुछ बसाल्ट इस तरीके के होते हैं जो काफी एक अलग तरीके से एक पिक्यूलर फॉर्म में जिनका क्या होता है, सॉलिडिफिकेशन होता है पॉलीगोनल कॉलम्स के रूप में। ठीक है, जो पॉलीगन होता है यानी कि हैविंग मोर देन 4-5 साइड से ज्यादा जिसमें होती है। ठीक है, a well known example is the columnar basalt of the Giant's Causeway in Antrim. ठीक, some of the molten lava may push its way into the surface through clefts and passages, solidifying as vertical dikes or horizontal sills. Their origin and occurrence will be discussed in greater detail in chapter 3. ठीक है, मैं फिर से कहूंगा कि fundamentals of physical geography NCERT class 11th को जिसने पढ़ा है वो ये वर्ड्स बहुत अच्छे से जानता है कि डाइक्स क्या होते हैं, सिल्स क्या होते हैं। These are the landforms, ये वॉल्केनिक लैंडफॉर्म्स हैं। ठीक है, लेकिन हम इनको यहां पर डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये चैप्टर 3 में इंक्लूडेड है। जो नेक्स्ट चैप्टर है वहां पर हम इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे, जहां पर वॉल्केनिक लैंडफॉर्म्स के बारे में हमें थोड़ा बहुत बात करनी है। ठीक है, यहां पर यह लिखा गया है कि मोस्ट igneous रॉक्स जो है वो एक्सट्रीमली हार्ड होते हैं। ठीक है, काफी ज्यादा हार्ड होते हैं एंड रेजिस्टेंट होते हैं, इसी वजह से रेजिस्टेंट होते हैं। And for this reason they are quarried for road making and polished as monuments and gravestones. ठीक है, इनको रोड मेकिंग के लिए यानी कि सड़क बनाने के लिए इनका काम किया जाता है, इनको यूज में लाया जाता है। And they are polished as monuments and gravestones में भी इनका यूज किया जाता है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं ग्रेनाइट, ठीक है, ग्रेनाइट आपको पता है कि आपके घरों में जो किचन वगैरह में जो स्लैब लगा होता है, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा जिसके घर में इस तरह की किचन वगैरह है जहां पर स्लैब वगैरह लगा होता है पत्थर का, वो जो पत्थर होता है that stone is your granite. ठीक है, और ग्रेनाइट आप लोगों को वहां से आप पता लगा सकते हैं कि वो कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग या कितना ज्यादा हार्ड या रेजिस्टेंट होता है। ठीक है ना, इसके बाद आगे देखिए जो सेकंड टाइप ऑफ रॉक है that is your sedimentary rock. ठीक है, नाम से ही क्लियर है, वर्ड से ही क्लियर है, सेडिमेंट।
Sedimentary rocks are formed from sediment accumulated over long periods usually under water. यानी कि जो सेडिमेंट्स एक्यूमुलेट होते हैं, इकट्ठा होते हैं लंबे समय तक, उनसे ये बनते हैं, ठीक है। They are distinguished from the other rock types in their characteristic layer formation and are termed stratified rocks. यानी कि इनमें क्या होता है, स्ट्रेटा होता है, लेयर्स होती हैं, ठीक है। The strata may vary in thickness from a few inches to many feet. जो लेयर्स होती हैं उनकी थिकनेस बराबर नहीं होती, वो वेरिएबल होती है, फ्यू इंचेस भी हो सकती है या बहुत मैनी फीट तक भी हो सकती है। The rocks may be coarse और फाइन ग्रेन्ड, ठीक है। जो रॉक्स हैं वो कोर्स भी हो सकते हैं और फाइन ग्रेन भी हो सकते हैं, उनका जो ग्रेन्स का साइज है वो छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है, ठीक है। सॉफ्ट भी हो सकते हैं, हार्ड भी हो सकते हैं। The materials that form sedimentary rocks may be brought by streams, glaciers, winds और इवन एनिमल्स, ठीक है। क्योंकि सेडिमेंट्स एक्यूमुलेट कैसे होंगे? एक्यूमुलेट तब होंगे जब सेडिमेंट्स कहीं से आएंगे और एक जगह पे इकट्ठा होंगे, ठीक है। और उनको लेके कौन आएगा? स्ट्रीम्स, ग्लेशियर्स, विंड्स या फिर एनिमल्स भी ला सकते हैं, ठीक है। They are non crystalline. आप इसके बीच का डिफरेंस जो है वो साथ के साथ चाहे तो नोट डाउन कर सकते हैं कि जैसे igneous रॉक्स में हमने बात की कि वो क्रिस्टलाइन होते हैं, वहां पर स्ट्रेटा या लेयर फॉर्मेशन नहीं होता है। यहां पर देखिए जस्ट अपोजिट है कि लेयर फॉर्मेशन भी हो रहा है, लेयर्स की थिकनेस वेरी कर रही है, नॉन क्रिस्टलाइन ये है, ठीक है। और उनमें क्या था, फॉसिल नहीं होता है, यहां पर फॉसिल भी है। They often contain fossils of animals and plants and other micro organisms. Sedimentary rocks are thus the most varied in their formation of all rocks, ठीक है। सबसे ज्यादा वेरिएशंस इसमें पाए जाते हैं। Sedimentary रॉक्स को हम लोग क्लासिफाई करते हैं अकॉर्डिंग टू देयर एज, उनकी एज के हिसाब से, and different kinds of rocks form during the same period are grouped together. और एक समय पे बने हुए जितने भी रॉक होते हैं उनको हम एक ही साथ ग्रुप करते हैं, ठीक है। It is more useful to know the characteristics of the various kinds of rocks. तो इससे क्या फायदा होता है कि हम जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रॉक्स है, जो वेरियस काइंड्स ऑफ रॉक्स है, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को अच्छे से जान सकते हैं, ठीक है। देखिए इसके बाद आगे क्या लिखा गया है, जो sedimentary रॉक्स हैं इनको भी तीन मेजर कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है according to their origin and composition, ठीक। सबसे पहला है मैकेनिकली फॉर्म्ड sedimentary रॉक्स। ये क्या होते हैं? These rocks have been formed from the accumulation of materials derived from other rocks which have been cemented together, ठीक है। कि जो सेडिमेंट्स हमारे दूसरे रॉक्स के जो सेडिमेंट्स हैं उनके इकट्ठा होने से ये बनता है, ठीक है। सीमेंटेड टुगेदर मतलब है कि they are now joint together. जैसे कि सैंडस्टोन्स की बात करें तो sandstones are probably the most familiar sedimentary rocks. They are made from sand grains, often quartz fragments derived from granites, ठीक है। जो ग्रेनाइट्स के फ्रेगमेंट्स होते हैं उससे मिलके बनता है। Their texture, composition and colour may vary tremendously. इनका जो टेक्सचर है, जो कंपोजिशन है, जो कलर है, वो बहुत ज्यादा वेरी कर सकता है। Many types of sandstones have been quarried for building purposes और फॉर मेकिंग ग्राइंड स्टोन्स, ठीक है। डिफरेंट टाइप्स के सैंडस्टोन्स जो है वो अलग-अलग टाइप के सैंडस्टोन जो है वो पाए जाते हैं, यानी कि एक तरीके का सैंडस्टोन नहीं होता है। A coarser type of sandstone जो है, यानी कि जो कोर्स होता है, यानी कि जिसके आप कह सकते हैं ग्रेन का साइज बड़ा होता है, उसको बोला जाता है ग्रिट, ठीक है। When larger pebbles are firmly cemented to form a rock, it is called conglomerate when the pebbles are rounded, ठीक है। जब आपके जो पेबल्स हैं, जो लार्ज साइज ऑफ पेबल्स हैं, जब वो एक साथ जुड़ जाते हैं, ठीक है, they are cemented to form a rock, तो उनको बोला जाता है कॉन्ग्लोमरेट, ठीक है। कब बोला जाता है? जब पेबल्स राउंडेड होते हैं तब। और बोला जाता है breccia when the fragments are angular, जब जो फ्रेगमेंट्स है वो एंगुलर होते हैं तो उनको ब्रेसिया बोला जाता है, जब पेबल्स राउंडेड होते हैं तो उनको कॉन्ग्लोमरेट बोला जाता है, ठीक। The finer sedimentary materials form clay, widely used for brick making, shale और मड स्टोन, ठीक है। जो फाइनर होते हैं उनका यूज इसलिए किया जाता है। जो सैंड और ग्रेवल है they may occur in uncemented form, ये इस तरीके के होते हैं जो सीमेंटेड फॉर्म या ज्वाइंट फॉर्म में नहीं पाए जाते हैं, अनसीमेंटेड फॉर्म में ये पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये था पहला, दैट इज मैकेनिकली फॉर्म्ड। इसके बाद हम बात करते हैं दूसरा, that is your organically formed sedimentary rock. These rocks are formed from the remains of living organism such as corals और शेलफिश। इनका क्या होता है, जो फ्लैशी पार्ट है वो तो डिकम्पोज हो चुका है, जो इनका हार्ड शेल है वो बच जाता है, ठीक है, उससे ये स्टोन बनता है। The most common rocks formed in this way are of calcareous type, ठीक है। They include limestone and chalk. Calcareous का मतलब है जिसमें कैल्शियम वगैरह जो है वो ज्यादा पाया जाता है, ठीक है, calcium. The carbonaceous rocks are also organically formed but from vegetative matter, जैसे कि स्वैम्प्स एंड फॉरेस्ट, वहां से क्या बनता है, कार्बोनेशियस, यानी कि इसमें क्या होगा, कार्बन ज्यादा होगा, ठीक। The pressure of overlying sediments has compressed the plants remains into compact masses of carbon which eventually become peat, lignite और coal, all of which bear great economic value, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो आपके प्लांट्स है, जैसे कि आप बात कर रहे हैं फॉरेस्ट और स्वाम्प रीजन्स में, वहां पर जो प्लांट्स हैं उनके ऊपर जो ओवरलाइंग सेडिमेंट्स है वो इनके ऊपर काफी ज्यादा प्रेशर डालते हैं, ठीक है। और इससे क्या होता है कि ये पीट, लिग्नाइट या कोल वगैरह जो है, यानी कि जो बेटर क्वालिटी का कोल है, जो पीट और लिग्नाइट तो आपके काफी लो क्वालिटी के कोल माने जाते हैं, ठीक है ना, वो बनते हैं। और ये सभी के सभी क्या है, they are of great economic value, यानी कि जो इनकी इकोनॉमिक वैल्यू है वो काफी ज्यादा है, ठीक है। इसके बाद तीसरे टाइप के जो sedimentary Rocks है वो हम जान लेते हैं, that is your chemically formed. Such rocks are precipitated chemically from solutions of one kind और अनदर, ठीक है। जो सॉल्यूशंस ऑफ वन काइंड, किसी एक प्रकार के सॉल्यूशंस या अलग प्रकार के जो सॉल्यूशंस है उनसे ये बनते हैं। जैसे कि रॉक सॉल्ट्स है, they are derived from strata which once form the beds of seas और लेक्स, ठीक। जिप्सम या फिर कैल्शियम सल्फेट जो है that is obtained from the evaporation of salt lakes such as the Dead Sea. Dead Sea में हमें पता है कि उसकी सैलिनिटी जो है वो काफी ज्यादा है, तो वहां से जो इवेपोरेशन होता है, क्योंकि पानी इवेपोरेट करेगा तो बाकी जो नीचे सॉल्ट है वो रह जाएगा वैसे ही, तो उससे हमारा क्या बनता है, जिप्सम या फिर कैल्शियम सल्फेट, ठीक है। और इसी सिमिलर तरीकों से हमारा जो पोटैश और नाइट्रेट्स है वो भी बनता है। और या आप यहाँ पर मैं आपको एक चीज और बताऊंगा, जितने भी नेम्स ऑफ रॉक्स दिए गए हैं वो आप साथ के साथ याद रखते जाइएगा। जैसे जिप्सम दिया गया है तो आपको पता होना चाहिए कि जिप्सम क्या है, gypsum is a sedimentary rock, और किस टाइप का है, अगर क्लासीफाई करें तो chemically formed, similarly potash, similarly nitrates, ठीक है। इस चीज को आप इस तरीके से भी नोट डाउन करते रहिएगा। इसके बाद जो तीसरे टाइप का रॉक है that is your metamorphic rock. All rocks whether igneous और sedimentary may become metamorphic और change rocks under great heat and pressure, ठीक है। यानी कि कोई भी रॉक, चाहे वो igneous है चाहे वो sedimentary है, वो metamorphic बन सकता है। एक इसमें प्रोसेस होती है, ठीक है, या एक फिनोमेना होता है जिसमें आपका हीट और प्रेशर की हेल्प से कोई भी रॉक जो है वो metamorphic बन सकता है, and that phenomena is known as metamorphism, ठीक है। Under great heat and pressure ऐसा होता है। Their original character and appearance may be greatly altered by such forces, ठीक है, particularly during intense earth movements. In this manner clay may be metamorphosed into slate, ठीक है। क्ले के ऊपर के ऊपर अगर इंटेंस हीट और प्रेशर पड़ती है तो वो स्लेट बन सकती है। लाइमस्टोन के ऊपर पड़ेगा तो वो मार्बल बन सकता है, सैंडस्टोन के ऊपर पड़ेगा तो वो क्वार्ट्जाइट बन सकता है, ग्रेनाइट के ऊपर बनेगा तो वो नीज बन सकता है, शेल के ऊपर बनेगा तो स्किस्ट बन सकता है, और कोल के ऊपर बनेगा तो वो ग्रेफाइट बन सकता है। तो आप यहां से ये चीजें नोट डाउन कर सकते हैं, ये जो कलर्ड में दिए गए हैं, ठीक है, मैं इनको आप लोगों के लिए हाईलाइट कर देता हूं, जैसे कि स्लेट और marble, quartzite, gneiss, schist and graphite, ये सारे के सारे क्या है जो मैंने यहां पर हाईलाइट किए हैं, they are all your metamorphic rocks, ठीक है। और मेटामॉर्फिज्म की जो प्रोसेस है उसमें यही चीज होती है कि ग्रेट हीट और प्रेशर की हेल्प से क्या होता है कि कोई भी टाइप का रॉक है, चाहे वो igneous है चाहे वो sedimentary है, वो आपका metamorphic रॉक बन सकता है। और इसी से पूरी की पूरी एक रॉक साइकिल जो है वो चलती है, ठीक है। मैं फिर से आप लोगों से एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जो फंडामेंटल्स ऑफ physical geography का हमारा कोर्स है, आप लोग जाके उसको प्लीज जरूर देखिए, ठीक है। उस कोर्स को आप लोग एनरोल कर लीजिए, क्योंकि वहां पर चीजें जो है वो बहुत ज्यादा डिटेल में है, क्योंकि हमने मिनरल्स और रॉक्स का पूरा एक चैप्टर वहां पर है और वहां पर एक सारी की सारी जो बातें हैं वो बहुत अच्छे से हम लोगों ने डिस्कस की है, ठीक है, कि किस तरीके से sedimentary rocks, metamorphic rocks, igneous rocks बनते हैं, मेटामॉर्फिज्म की पूरी की पूरी प्रोसेस क्या है, पूरी की पूरी रॉक साइकिल को हम लोगों ने वहां पर जो है वो समझा हुआ है। तो जाके आप वहां से भी इस चीज को अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल आज इसको इतना ही रखते हैं, इसका जो बाकी का पार्ट है वो अगले आने वाले लेक्चर्स में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो अगर आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, अपने कमेंट्स जरूर करते रहिएगा ताकि हमें पता लगे कि आप लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं। बाकी अपने क्वेरीज वगैरह कुछ भी हैं, कोई डाउट्स वगैरह हैं तो जरूर पूछेगा, ठीक है। और हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें या कुछ भी चीज़ बताना चाहें तो उसके लिए आप हमारी ईमेल आईडी का यूज़ भी कर सकते हैं, that is ookul dot C O at the rate Gmail dot com, ठीक है। और बाकी मैं फिर से कहूँगा कि फुल कोर्स में आप लोग एनरोल कर लीजिए, वहाँ पर आप लोगों को वीडियोस के साथ साथ नोट्स, क्विजेज वगैरह भी मिलेंगे बहुत जल्द, ठीक है। कोर्स का रेट काफ़ी कम है अभी, उसमें आप जितनी जल्दी एनरोल कर लेंगे उतना ज़्यादा फायदा आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। बाकी अगर आप लोगों को कभी भी कोर्स से संबंधित या किसी भी बात से संबंधित अगर कोई और समस्या आती है तो उसके लिए आपको मैं एक मोबाइल नंबर दे रहा हूँ, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero, ठीक है। इस नंबर पर भी आप लोग व्हाट्सएप करके अपनी क्वेरी जो है, अपने डाउट जो है वो पूछ सकते हैं, ठीक। चलिए अगले लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please to take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.